जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना लगातार जारी है और इस धरने का आज दसवां दिन हो गया है। इस सबके बीच आपको बता दें कि WFI अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के इस्तीफे की मांग दरअसल इस समय पहलवानों की ओर से की जा रही है और बृजभूषण की गिरफ्तारी की मांग भी की जा रही है। तो बृजभूषण का पहलवानों पर पलटवार इसी बीच सामने आया और उन्होंने कहा कि जांच से पहले क्यों इस्तीफा दूं। बृजभूषण शरण सिंह ने कहा कि चार महीने से मेरे खिलाफ षड्यंत्र किया जा रहा है, अगर मेरी पार्टी कहेगी तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, मेरे बहाने मेरी पार्टी को निशाना बनाया जा रहा है। शाहीन बाग में शामिल ताकतें पहलवानों का साथ दे रही हैं। चार महीने में कुश्ती की सभी गतिविधियां ठप पड़ी हैं। चार महीने से खेल को कितना नुकसान हो रहा है, ये सभी बातें बृजभूषण शरण सिंह की ओर से कही गई।
क्या इस्तीफा देना चाहिए? कौन सा गलत काम मैंने किया है कि इस्तीफा दे दूं? सुप्रीम कोर्ट में पूरे प्रकरण में न जा करके सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार एफआईआर हो गई, दिल्ली पुलिस जांच कर रही है, तो जांच का परिणाम आने दो। उसके पहले किस चीज़ का इस्तीफा बनता है? मुझे तो ये भी नहीं मालूम है कि मेरे ऊपर आरोप क्या है। जैसे कोई नाबालिग लड़की जो आरोप लेकर के आई है, मुझे तो ये भी नहीं पता है कि उस कौन सी लड़की है, क्या है और मेरे ऊपर आरोप क्या है, किस बात की इस्तीफा दे दें। अगर कोई घटना घटती है आमतौर पर अगर दो घंटे एफआईआर लेट हो जाए तब भी अभियुक्त को फायदा मिलता है कि दो घंटे सोच समझ करके एफआईआर लिखाई गई है। मेरे खिलाफ तो चार महीने से सोच समझ करके लिखाई जा रही है, क्योंकि ओवरसाइट कमेटी के सामने जो लड़कियां गईं और जिनके रिकॉर्ड दर्ज किए गए, उन लड़कियों में इस नाबालिग बच्ची का नाम नहीं है। ये ओवरसाइट कमेटी के सामने नहीं गई है, ये ओलंपिक कमेटी के सामने नहीं गई है। और इसी बीच मैंने एक ऑडियो पहले से ओलंपिक कमेटी के सामने बनी थी, जो कमेटी उसके सामने एक सरकार की जो कमेटी सबको मैंने दे दिया था कि बजरंग पूनिया एक लड़की से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि कोई किसी भी लड़की का इंतजाम कराओ, किसी भी तरीके से इंतजाम कराओ। और तीन महीना बाद इंतजाम कर लिया इन्होंने और एक नया मामला लेकर के आ गए। तो कहने का मतलब एक एफआईआर जब लिखी जाती है तो एक घंटे के अंदर, दो घंटे के अंदर लिखी जाती है। और 2012 से घटना घट रही है, 2015 में घट रही है, 16 में घट रही है, तो 10-12 साल सोच समझ करके मामला ला रहे हैं और मामला भी एक साथ नहीं ला रहे हैं, अलग-अलग ला रहे हैं। तो मैं तो एक ऐसा आदमी हूँ जिसके खिलाफ चार महीने से षड्यंत्र हो रहा है। जितने आप कह सकते हैं जैसे टुकड़े टुकड़े गैंग, या जो ताकतें शाहीन बाग में सक्रिय थीं, जो ताकतें किसान आंदोलन में सक्रिय थीं, जो हमेशा समय समय पर मोदी जी पर हमला किया करते हैं, पार्टी पर हमला कर किया करते हैं, आज वही सारी ताकतें दिखाई पड़ रही हैं। और मैं शुरू से इस बात को लेकर के चल रहा था कि मेरा इस्तीफा इनका मकसद नहीं है, मैं तो एक बहाना हूँ, इनका निशाना और कोई है, पार्टी है। खेल को क्या किया जाए, आज चार महीने से सारी गतिविधि बंद है, इससे खेल का बहुत नुकसान हो रहा है। मैं, मुझे एक शेर याद आता है कि तूफान से लाए हैं किश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। आज ये कुश्ती जो इस ऊंचाई पर पहुंची है, इसमें थोड़ा बहुत योगदान रेसलिंग फेडरेशन का है, बाकी तो सरकार का है। जिस सरकार को, जिस मोदी जी को आप गाड़ देने की बात करते हैं उनका है, साई का है, लेकिन थोड़ा सा योगदान फेडरेशन का भी है, थोड़ा सा योगदान हमारा भी है।